देश की जाने माने मोटिवेशनल स्पीकर विवेक बिंद्रा एक बड़ी परेशानी में घिरते दिख रहे हैं। उनकी नई नवेली पत्नी यानिका बिंद्रा ने उन पर मारपीट करने का आरोप लगाया है। यानिका बिंदरा से विवेक बिंदरा की शादी अभी हाली ही में 6 दिसंबर को हुई थी इन्होंने अपने दामपत्ती जीवन की शुरुआथी की थी कि तब ही विवेक बिंदरा ने कुछ ऐसा कर डाला जिसके बाद इनकी नई नवेली दुरहनिया को अस्पताल में भरती करवाना पड़ गया इनकी पत्री का नाम है यानिका बिंदरा जो विवेक बिंदरा की दूसरी पत्री है 41 वर्षी विवेक बिंदरा ने इनसे कुछ दिन पहले ही शादी रिशाई थी लेकिन दोनों के संबंधों में इतनी जल्दी करवाहट भर जाएगी इसका अंदाजा किसी को नहीं था यानिका बिंदरा के मुताबिक विवेक बिंदरा ने उनसे शादी के कुछ घंटे बाद ही मारपीट करनी शुरू कर दी थी जबकि अब उनके बीच का विवाद इतना जादा बढ़ गया कि विवेक बिंदरा ने उनके साथ बुरी तरह से मारपीट कर डा ली यानिका बिंदरा के करीबियों के मुताबिक उनके शरीर पर कई जगहों पर चोट के निशान हैं जबकि उन्हें सुनाई भी कम दे रहा है उन्हें अस्पताल में भरते करवाया गया है जबकि उनकी तहरीर पर विवेक बिंदरा के खिलाफ नर्डा सेक्टर 126 थाने में FIR भी दर्ज करवा दी गई है यानिका बिंदरा की बात करें तो इन्हें लेकर जो बातें अब तक सामने आई हैं उसके मताबिक इनकी उम्र 30 साल के आसपास है और ये विवेक बिंदरा से पूरे 11 साल चोटी है बताया जा रहा है कि विवेक बिंदरा के साथ इनके कुछ समय से करीबी संबंध रहे थे जिसके बाद इन्होंने शादी करने का फैसला किया था यानिका शादी से पहले तक अपने परिवार के साथ गाजियाबाद के चांद नगर में रहा करती थी इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मताबिक यानिका के भाई वैभव वात्रा ने ही बहन की ओर से पुलिस में 14 दिसंबर को F.I.R. दर्ज करवाई थी उन्होंने बताया कि विवेक बिंद्रा ने शादी के बाद से ही यानिका से मार्क पीट शुरू कर दी थी F.I.R. में उन्होंने लिफाया है कि उनकी बेहन को कमरे में बंद किया गया था उसके बाद उनसे गाली गलोज की गई और मार्क पीट भी की गई जिससे उनके पूरे बदन पर जगा जगा पर चोट के निशान उभराए हैं उनके मताबिक विवेक बिंद्रा ने पत्नी यानिका के कान पर भी इतनी जोर से प्रहार किया कि उनके कान का परदा भी फट गया जिससे उन्हें बहुत कम सुनाई दे रहा है यानिका से शादी से पहले विवेक बिंद्रा ने गीतिका सबरवाल से शादी की थी लेकिन उनके साथ भी उनका रिष्टा लंबा नहीं चल पाया बताया जाता है कि गीतिका के साथ भी इनका विवाद लंबे समय तक चला था जिसके बाद दोनों ने अलग रहने का फैसला किया विवेक बंद्रा की पहली पत्नी गीतिका सबरवाल से इन्हें एक बेटा भी है जो भी काफी छोटा है विवेक बंद्रा और पहली पत्नी गीतिका सबरवाल का मामला अभी कोर्ट में विचाराधीन है आपको बता दें कि विवेग मिंद्रा देश के परसिध मोटिवेशनल स्पीकर हैं जिनके करोडों फॉलोर्स हैं ये बिजनस की बारी किया और किसी बिजनस को सफल बनाने का मंत्रा भी देते हैं कई बड़ी हस्तियां भी इनके परशंसकों की लिस्ट में शामिल हैं